Hello everyone, Friday के एक और Q&A सेशन के अंदर आप सब लोगों का स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं कि हम हर एक फ्राइडे को जो भी आपकी क्वेरीज होती हैं, जो भी आपके क्वेश्चंस होते हैं, उन सब का आंसर देने की कोशिश करते हैं। तो चलिए चलते हैं अपने पहले सवाल की तरफ। सो ये पहला सवाल है जो मालूम कराया सईद ने, और इनका क्वेश्चन है कि sir thank you, this is very important video for me because we have two garment store, sale बहुत अच्छी होती है बट मैनेज करने में बड़ी प्रॉब्लम आ रही है। लास्ट मंथ में चोरी भी किया था एक salesman, please guide me. So Saeed, basically जो आपका सवाल है वो ये है कि आपको ये गारमेंट स्टोर चलाते हैं और वहाँ पर आप जो चोरी का पार्ट है उसे अपने स्टोर में कैसे बचाएं, किस तरीके से काम करें, इसके बारे में आप जानना चाहते हैं। आज चोरी वाले कॉन्सेप्ट के ऊपर सईद मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के इस चैनल के ऊपर डाल रखी है। और भी अगर आपका, क्योंकि आपका ये कमेंट वो वीडियो देखने के बाद ही आया है, maybe you want more information, practical information, जो किस तरीके से ये सब चीज़ों को चोरी को रोकने के लिए हम किस तरह से एक सेटअप बनाते हैं या क्या-क्या वो पैरामीटर हैं जो हमने वीडियो में बताई है उसको कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। और जहाँ तक सवाल है आपके ऑपरेशंस का, आपके स्टोर के इस ऑपरेशंस को हैंडल करने में प्रॉब्लम आ रही है, इसके लिए आपको अपने स्टोर के ऑटोमेशन के बारे में सीखना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आपका जो सेंटर है, आपका चाहे supermarket है या गारमेंट स्टोर है, रिटेल में कोई भी स्टोर की बात कर लीजिए, उन सब के अंदर आप ऑपरेशन सिर्फ दो ही तरीके से ठीक कर सकते हैं। एक, एज अ ऑनर आपके पास इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि आपको ऑपरेशन पूरे कैसे चलाने हैं, आपके Employees को पता होना चाहिए कि उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, उनके एस ओ पीज़ के बारे में सबको क्लियर तरीके से सारी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। आपका सिस्टम, आपका सॉफ्टवेयर इतना कैपेबल होना चाहिए कि वो सारे डाटा को, सारी इन्वेंट्री को मैनेज कर सके। और इसके अलावा जो डे टू डे एक्टिविटी की पूरी आ, जो लिस्ट होती है उन सब के बारे में सबको एक क्लियर इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। ये टॉपिक अपने आप में बहुत ज़्यादा डिटेल में है और क्योंकि वो हर एक साइट टू साइट, हर एक ऑपरेशन टू ऑपरेशन डिफरेंट हो जाता है, उसकी रिक्वायरमेंट अलग हो जाती है। तो अगर इस टॉपिक के बारे में आप ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, आप इसकी प्रैक्टिकलिटी के ऊपर ज़्यादा डिस्कस करना चाहते हैं, किस तरीके से इन सब चीज़ों को मेंटेन करा जाए, सो आप इस नंबर पर जाके हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और डिटेल में इस टॉपिक के ऊपर हमसे डिस्कस कर सकते हैं। तो चलिए मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो नेक्स्ट क्वेश्चन मालूम करा है चौहान जनरल स्टोर ने, और इनका सवाल है, सर एक मिनी supermarket के लिए कितने कर्मचारी की आवश्यकता होती है और स्टोर की टाइमिंग क्या होनी चाहिए? सो बेसिकली एक मिनी supermarket के लिए कितने एम्प्लॉय की ज़रूरत होती है ये डिपेंड करता है आपके मिनी supermarket का साइज़ क्या है। अगर आपका सेंटर 500 स्क्वायर फीट का है तो एक अलग रिक्वायरमेंट लगेगी, वहीं अगर 700 का है या 1000 का है या 1500 स्क्वायर फीट है तो उसकी रिक्वायरमेंट वैसे ही बढ़ती चली जाएगी। आमतौर से इसका मैं बेसिक कैलकुलेशन बता देता हूँ। अगर अप्रॉक्सीमेट आपका 1000 स्क्वायर फीट का अगर एरिया है तो उसके लिए अप्रॉक्सीमेट मिनिमम जो एवरेज की Employees की आपको ज़रूरत पड़ती है वो सिक्स टू सेवन की आपको ज़रूरत पड़ती है। लेकिन ये फिगर भी चेंज हो जाती है, डिपेंड करता है आपकी लोकेलिटी के ऊपर, आपके बिल्डिंग के स्ट्रक्चर के ऊपर। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपका स्ट्रक्चर जो है वो फ्लोर वाइज है वहाँ आपकी एम्प्लॉय की वैल्यू जो नंबर है वो बढ़ जाते हैं। अगर आपका सेंटर वही एक ही फ्लोर वाइज है, उसका स्ट्रक्चर अलग है, तो उसके हिसाब से फिर आपके Employees बढ़ जाते हैं। तो कई सारे फैक्टर के ऊपर ये सब चीज़ें डिपेंड करती हैं, लेकिन एक अप्रॉक्सीमेट एवरेज के हिसाब से अगर आपका हज़ार स्क्वायर फीट है तो आपको सिक्स टू सेवन एम्प्लॉय की ज़रूरत पड़ेगी। और दूसरा जो आपका सवाल है कि सुपर मार्केट का टाइमिंग क्या होना चाहिए, सो स्टैंडर्ड के हिसाब से आपका सुपर मार्केट का टाइमिंग बारह घंटे का होना चाहिए। अगर आप बारह घंटे के ड्यूरेशन में अपना सेंटर चला रहे हैं तो जो रोस्टर बनता है, एक जो आपकी शिफ्ट होती है manpower की, वो बनाने में आसान होती है और आपको manpower उस हिसाब से आप थोड़े बहुत कम भी कर सकते हैं। वहीं जैसे आपका ये बारह घंटे से ज़्यादा का टाइम जाने लगता है, तेरह घंटे चौदह घंटे अगर आप खोल रहे हैं, तो आपकी manpower की रिक्वायरमेंट उसके हिसाब से भी बढ़ जाती है, क्योंकि शिफ्ट के हिसाब से फिर आपको manpower ज़्यादा चाहिए होती है। सो मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो ये क्वेश्चन मालूम करा है मृत्युंजय सिंह ने और इनका क्वेश्चन है, हाय सर, सात सौ स्क्वायर फीट में grocery स्टोर शुरू करने के लिए कितने का इन्वेस्टमेंट लगे लगना होगा स्टॉक में? शुरू में मुझे सारे आइटम रखने हैं मगर कम क्वांटिटी में, लगभग छः से दस piece of every item. So Mrityunjay, आपको यहाँ पे आपके दो सवाल हैं। पहला सवाल ये है कि आप 700 स्क्वायर फीट के सेंटर आप खोलना चाहते हैं, उसके लिए सिर्फ स्टॉक के लिए कितने पैसे की ज़रूरत है। इसकी एक बेसिक सी कैलकुलेशन है कि आपको ये समझना है कि आपके पूरे मिनी सुपर मार्केट को, ये सुपर मार्केट को खोलने की जो कॉस्ट आती है, ओवरऑल कॉस्ट, आपकी बिल्डिंग पूरी रेडी है उसके बाद जो कॉस्ट आती है वो ढाई हज़ार से तीन हज़ार स्क्वायर फीट की होती है। उसमें से जो स्टॉक का पार्ट होता है आप उसे सिक्सटी परसेंट उसकी वैल्यू का सिक्सटी परसेंट आपको अप्रॉक्सीमेट सारा अमाउंट जो है वो आपके स्टॉक में जाएगा। सो, इसको अगर हम नंबर के एग्जांपल से समझें तो आप ये समझिए कि अगर आपके एक सेंटर को बनाने के लिए दस लाख रुपए की कॉस्ट आ रही है, सो उसमें से आपको छः से सात लाख रुपए आपके मटेरियल के लिए जाएंगे और जो बाकी पैसा बचेगा वो आपके सेटअप के लिए खर्च होगा। सेकंड जो आपका सवाल है कि आप क्वांटिटी में आ, सारे आइटम रखने हैं लेकिन क्वांटिटी में छः से दस पीसेस फॉर एवरी आइटम, यहाँ पर आपको मृत्युंजय ये समझने की ज़रूरत है कि आप ना हर एक आइटम के छः दस पीस ऐसे कैलकुलेशन किसी भी सेंटर को खोलने के लिए, मिनी सुपर मार्केट या सुपर मार्केट खोलने के लिए नहीं कर सकते हैं। आपको अपनी सुपर मार्केट में, मिनी सुपर मार्केट में प्रोडक्ट रखने से पहले आपको पहले ये समझना है कि प्रोडक्ट असॉर्टमेंट क्या होता है, आपके कौन-कौन से ब्रांड हैं जो आपके सेंटर में होने चाहिए, कौन-कौन से वो रेंज है प्रोडक्ट की कंप्लीट जो कस्टमर की बकेट को फुल, फुल करती है, उसकी इन्फॉर्मेशन आपके पास होना चाहिए। विदाउट प्रोडक्ट असॉर्टमेंट की नॉलेज, प्रोडक्ट कौन सा प्रोडक्ट कहाँ से किस से किस क्वांटिटी में किस प्राइस पे लेना है और क्यों लेना है, आपके कस्टमर की जो नीड है उसको समझने के बाद अगर आपको ये सब की इन्फॉर्मेशन नहीं है तो ये सब पहले आप पहले इन्फॉर्मेशन लें, उसके बाद ही आप इसके अंदर एंट्री करें। अदरवाइज़ फिर वही होगा जो आम तौर से लोग मार्केट में करते हैं कि मार्केट में एक जो भी उनको इन्फॉर्मेशन होगी उसके हिसाब से वो प्रोडक्ट ले लेते हैं और उसके बाद जो कस्टमर आने चालू करते हैं तो कस्टमर की रिक्वायरमेंट कभी भी पूरी हो नहीं पाती है, उनकी बकेट कभी पूरी हो ही नहीं पाती है। सो कस्टमर धीरे धीरे आपके पास आना कम कर देंगे और जो इन्वेस्टमेंट भी आपका लगा है वो भी फिर आपको सेंटर जो है आपको लॉस में देने लगता है। सो इन सब चीज़ों को आप ना करें, पहले इन्फॉर्मेशन को गैदर करें सारी और उसके बाद ही आप इन सब चीज़ों के अंदर एंट्री करें। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आ, ये क्वेश्चन मालूम करा है अमन कुमार ने, सर supermarket में पर डे एक लाख का सेल हो तो पैसे को supermarket में रखना चाहिए क्या? सो अमन, बिल्कुल आप अपने पैसे को जो भी आपकी पूरे दिन की सेल है वो अपने सेंटर में रख सकते हैं। इवन दो जितने भी एक इस्टेब्लिश supermarket होती हैं, चाहे वो हमारी हो या किसी भी इस्टेब्लिश प्लेयर की हो, उनके हर एक सेंटर के अंदर कहीं ना कहीं जो उनका स्टोर रूम होता है, जहाँ पर वो अपना एक वेयर हाउस का पूरा ऑफिस सेटअप करते हैं, वहाँ पर कोई ना कोई एक लॉकर ज़रूर होता है जो वो सेल का पैसा होता है पूरे दिन का वो उसमें रख के जाते हैं। और नेक्स्ट डे जब प्रोसेस के अकॉर्डिंग बैंक में सबमिट करना होता है, डिपॉजिट करना होता है, या फिर जो बैंक वाले हैं अगर आते हैं लेने के लिए तो वो वहाँ से पैसा लेके जाते हैं। सो आपका पैसा, आपकी सेल का पैसा आपके स्टोर में रख रहे हैं, लेकिन वो रख कैसे रहे हैं वो एक इंपॉर्टेंट है, उसके प्रोसेस आपको मालूम होने चाहिए कि आप किस तरीके से लॉकर बना रहे हैं, कैसे उसके अंदर एंट्री हो रही है। सो बात करते हैं नेक्स्ट सवाल की। ये क्वेश्चन मालूम करा है एस एच एस ने कोई कि sir we want free consultancy service. Okay, so वो फ्री कंसल्टेंसी वाला जो हमारा uh, था एक uh, हमारा गिव अवे, वो ऑलरेडी क्लोज हो चुका है। नेक्स्ट टाइम जब कभी भी हम फ्यूचर में इस टाइप की एक्टिविटी दोबारा लेके आएंगे आप सब लोगों के लिए, सो इस चैनल के ऊपर उसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। सो बात करते हैं नेक्स्ट सवाल की। ये सवाल मालूम करा है मनोज जुनेजा ने। इनका सवाल है, मेरा सूट का काम है, मुझे बारकोड सिस्टम स्टार्ट करना है, क्या ये पॉसिबल है कि उसमें हंड्रेड परसेंट चोरी रुक जाएगी? मान लो अगर आ, कोई एक पीस उठा ले तो सायरन बजने लगे, आ, कोई ऐसी कंपनी है जो मेरी हेल्प करे? सो मनोज, बेसिकली आप कोई एक गारमेंट स्टोर चला रहे हैं और आप वहाँ पर सेम जो कॉन्सेप्ट अभी हमने चोरी के ऊपर बात कर रहा है उसके बारे में जानना चाहते हैं। जिस सिस्टम की आप बात कर रहे हैं, सायरन सिस्टम की, बेसिकली एक R F I D system होता है, क्योंकि ये जो R F I D system होता है ये आपके गारमेंट सेंटर के लिए बहुत ज़रूरी है। इसमें बेसिकली क्या होता है कि आपकी जो एंट्री और एग्जिट होती है वहाँ पर एक R F I D system scanner लगे होते हैं कि अगर कोई भी शख्स बिना बिलिंग कराए अपने प्रोडक्ट को लेके जा रहा है तो हर एक प्रोडक्ट के ऊपर वहाँ पर टैग लगा होता है और वो टैग उस जो आपके सिस्टम होते हैं, जो स्कैनर होते हैं, वो उसको स्कैन कर लेते हैं और स्कैन की वजह से उसमें सायरन बजने लगता है, जिसकी वजह से आप इजीली इन सब चीज़ें की एक्टिविटी को आराम से कंट्रोल कर सकते हैं। जहाँ तक आपका सवाल है कि मार्केट में मेरा आ, कोई हेल्प कर पाएगा कोई कंपनी, सो बहुत सारी आपको मार्केट में R F I D system की कंपनीज मिल जाएंगी। आप थोड़ा सा सर्च करें और सर्च करके आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर इस टॉपिक के बारे में R F I D system के एक कंप्लीट ऑब्जर्वेशन के बारे में वो कैसे इंप्लीमेंट करती हैं, क्या उनकी कॉस्टिंग होती है, इसके बारे में आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आप इस नीचे दिए गए नंबर पर जाके हमसे कॉल कर सकते हैं और इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हमसे आप ले सकते हैं। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट सवाल की तरफ। सो ये सवाल मालूम करा है अमन गुप्ता ने।
और इनका सवाल है कि सर आप इतनी अच्छी जानकारी शेयर करते हैं, इसको आप प्लीज़ कंटिन्यू रखिएगा और आ, क्या हमें आपकी फ्रेंचाइजी, supermarket फ्रेंचाइजी मिल सकती है? So <laughs> Aman, thank you very much for your compliment. ये जो कंटेंट है, इस टाइप की जो इन्फॉर्मेशन है, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं और इसको लगातार हम बरकरार भी रखेंगे कि ऐसी इन्फॉर्मेशन आपके पास लगातार आती रहे और आपकी जितनी भी क्वेरीज हैं इस supermarket business को लेकर या रिटेल industry को लेकर, वो सब आपके पास उसकी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। जहाँ तक सवाल है हमारी खुद की फ्रेंचाइजी इसको लेके आने का, अभी हाल फिलहाल में इसका कोई प्लान नहीं है। We have made some model, कुछ हमने मॉडल ऐसे बना रखे हैं, लेकिन वो मॉडल कब इंप्लीमेंट होंगे वो उसके बाद थोड़ा सा भी टाइम जाएगा और जब भी अगर ऐसा कोई स्टेप होता है तो आपको इस चैनल के थ्रू उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर आपके भी कुछ सवाल हैं supermarket business को लेकर या रिटेल industry को लेकर, सो आप भी कमेंट में जाके अपने सवालों को छोड़ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपके सारे सवालों को आंसर दें और आपकी जितनी भी क्वेरीज हैं उसको हम रिजॉल्व कर सकें। अगर आप इस Business के बारे में, supermarket के बारे में या रिटेल industry किसी भी सेगमेंट के बारे में डिटेल में ज़्यादा जानना चाहते हैं, आप उसको स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिकल तरीके से कैसे इंप्लीमेंट करा जाता है उसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, आप कंसल्टेंसी के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, प्रैक्टिकल तरीके से वो कौन-कौन से पैरामीटर्स होते हैं जिस तरीके से हमारी supermarket एक अच्छे तरीके से काम करती है और किस तरीके से हम अपने सेंटर को एक सेंटर से मल्टीपल सेंटर बना पाएँ, इन सब के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, सो इस नीचे दिए गए नंबर पर जाके आप हमसे कॉल कर सकते हैं और इस टॉपिक के बारे में डिटेल में हमसे डिस्कस कर, कर सकते हैं। कंसल्टेंसी के बारे में आप डिटेल में हमसे डिस्कस कर सकते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। This is Ali signing off.